क्वेश्चन ये बोला गया है कि एक मीटर लंबा पाइप है जिसका आंतरिक व्यास बाहरी व्यास के बराबर है। पाइप को बनाने के लिए कितनी सामग्री की आवश्यकता होगी? यदि इसकी जो धारिता यानी कि वॉल्यूम है एटी एट अपॉन में सेवन है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये बोला गया कि आपके सामने कुछ इस तरीके से पाइप है, ठीक है, कुछ इस तरीके से पाइप है, हाइट तो दोनों ही केस में सेम होगी। तो जो वॉल्यूम दिया गया है ना, ये वॉल्यूम किसका दिया गया है? इसका वॉल्यूम दिया गया है, इसका वॉल्यूम दिया गया और हमसे पूछा गया है कि इसका यानी कि सामग्री पाइप को बनाने के लिए, पूरे पाइप को बनाने के लिए सामग्री तो यही लगी है, क्योंकि ये चीज़ तो क्या है, खोखला है। तो जो भी पाइप को बनाने के लिए सामग्री इस्तेमाल की गई है यही इस्तेमाल की गई है। तो हमें इसका वॉल्यूम निकालना है। कैसे करेंगे देखिए, यहाँ से वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, और ये किसके बराबर है, अठासी बटे में सात के बराबर है। पाई पाई के वैल्यू बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर, और कितना मीटर लंबा है, एक मीटर लंबा है, हमें दे रखा है, पाइप की ऊंचाई एक मीटर हो जाएगी। अठासी बटे सात, सात से सात खत्म, बाईस से चार बार में आर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से दो। अब देखो आर की वैल्यू तो दो आ गई, इसकी रेडियस कितनी आ गई, दो आ गई इसकी रेडियस, इसकी रेडियस दो आ गई। अब यहाँ से इस क्वेश्चन को आप पढ़ो, यहाँ से बोला क्या गया है कि जिसका आंतरिक व्यास जो है बाहरी त्रिज्या के बराबर है। अगर जो आंतरिक व्यास है यानी कि ये है, इसकी त्रिज्या अगर दो सेंटीमीटर है तो व्यास कितना हो जाएगा, टू और चार सेंटीमीटर। तो जो इसका व्यास होगा ये पूरे का पूरी इसका रेडियस होगा, जो बड़ा वाला सिलेंडर है इसका रेडियस होगा। तो वॉल्यूम निकाल सकते हैं, पाई आर स्क्वायर एच होता है, बाईस बटे में सात इंटू आर कितना हो जाएगा आपका, दो दूनी का चार, एच कितना है वन मीटर, तो हो जाएगा अठासी चौका कितना होता है आपका, या फिर आप यहाँ से भी कर सकते हो, ये सत्तरी के इक्कीस, three point something one four होता है ना वैल्यू, ये चार चौके सोलह। हम्म हम्म हमने यहाँ पर गलत कर दिया ना, ये हॉलो सिलेंडर है, तो हॉलो सिलेंडर का वॉल्यूम ये थोड़ी होता है, तो हमें हॉलो सिलेंडर का वॉल्यूम लगाना होगा। ये क्या होता है, पाई आर, पाई इंटू ये होता है क्या आपका बड़ा आर स्क्वायर माइनस का छोटा स्क्वायर इंटू एच होता है, ठीक है। तो जो भी मटेरियल रिक्वायर्ड होगा, पाई इंटू बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा स्क्वायर इंटू एच, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात आप ले सकते हो, बड़ा आर कितना है इसका फोर हो जाएगा, फोर का स्क्वायर सोलह, छोटा आर कितना है दो है, दो का स्क्वायर चार, और हाइट आपका वन है। तो यहाँ से आप कर सकते हो बाईस बटे सात इंटू बारह और इंटू वन, यही होगा। अगर आप इसको बाईस बटे सात को यहाँ से आप ऐसे लिख सकते हो three point one four into बारह, तो बढ़ती है छत्तीस, यानी कि छत्तीस से तो वैल्यू ज़्यादा आएगी, और एक ही ऑप्शन में ऑप्शन नंबर ए, तो सैंतीस दशमलव सात जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। जो मटेरियल रिक्वायर्ड होगा इस सिलेंडर को बनाने के लिए सैंतीस दशमलव सात घन मीटर।